Welcome student, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप खैरियत से हैं। तो हमारे आज के सेशन का टॉपिक है Seed and Seed Dispersal। तो टॉपिक की तरफ जाने से पहले ज़रा एक सिचुएशन को, एक बात को समझते हैं स्टूडेंट्स के सीड जब बन गया, जब तमाम प्रोसीजर हो गया, फर्टिलाइजेशन हमने पिछले सेशन में पढ़ा, हमने पॉलिनेशन पढ़ा पिछले सेशन में, हमने और भी बहुत सारी चीज़ें पढ़ी। इन तमाम प्रोसीजर्स के बाद अब फ्रूट बन चुका है, तो अब उस फ्रूट से नया प्लांट कैसे आएगा? इसका एक तरीक़ा तो ये है कि हम इंसान जो है वो उस फ्रूट को तोड़ें, उसमें से सीड निकालें और कहीं ज़मीन में रख दें। लेकिन एक टाइम था कि जब इंसानों को इस बात की समझ नहीं थी कि इस तरह की भी कोई चीज़ होती है कि भाई फ्रूट्स को तोड़ा जाता है, उसको जो है वो ज़मीन में रखा जाता, डाला जाता है, और इंसान ये चीज़ नहीं जानता था। तब कैसे पॉसिबल हो पाता था कि भाई कोई भी फ्रूट या कोई भी फ्लावर इस तरह से चेंज हो? तो कुदरत ने या नेचर ने एक अपना प्रोसेस बना के रखा है कि अगर कोई उसको नहीं देख रहा या अगर उसको कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले रहा इस चीज़ की, तो एक नेचर ने एक सिस्टम बना के रखा है जो हेल्प कर रहा होता है सीड्स को, प्लांट्स को टू ग्रो। फ़र्ज़ करते हैं कि अगर कोई, अ, फ्रूट का दरख्त है, जैसे अगर मैंगो ट्री की मैं बात करूं, तो सेब या सॉरी मैंगो जो है ना उस ट्री से नीचे गिरा। अब वो इसको ज़रा डायग्रामेटिकली ड्रॉ करते हैं। तो अगर तो यहाँ कोई एक मैंगो लगा हुआ है तो वो यहाँ से डिस कट के नीचे की तरफ यहाँ आके गिरता है, सही है। अब ये देखिए स्टूडेंट्स, ये अपने पेरेंट से, ये इसका पेरेंट है नहीं, इस ट्री की वजह से ये जो है वो मैंगो आया है, तो ये मैंगो यहाँ पर आके गिरता है। अब ये देखें, ये इस ट्री से बहुत नियरर है। इस नियरर के होने की वजह से जो न्यूट्रिएंट्स यहाँ पर मौजूद है, जो ये न्यूट्रिएंट्स यहाँ मौजूद है, ये सब तो ये दरख्त ले जाएगा। इस सीड के लिए क्या बचा? ये जो सीड है, इस सीड के लिए क्या बचा? ये सारे न्यूट्रिएंट्स तो ये दरख्त ले गया। इस सीड के लिए बहुत कम न्यूट्रिएंट्स बचे। और फिर ग्रो करने के बाद अगर ये सीड बड़ा होकर इस दरख्त के बराबर बनता है तो जगह कहाँ है? स्पेस चाहिए ना सीड को ग्रो होकर एक प्लांट में बनने के लिए, नीड स्पेस।
तो ने तो इसको मतलब एक लॉजिकली हम बात करते हैं तो इसको प्लांट से कुछ दूर होना चाहिए। ये यहाँ पर मैंगो को यहाँ पर आके गिरना कहीं चाहिए ताकि फिर वो एक Seed में, Seed से जो है ना वो एक दूसरे दरख्त के अंदर चेंज हो सके। यहाँ गिरेगा तो फिर ये प्रॉब इसके साथ इसका कंपटीशन क्रिएट हो जाएगा कि भाई ये अपने न्यूट्रिएंट्स, क्योंकि इसकी जड़ें बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होती, इसकी अभी जड़ें इतनी बनेंगी नहीं, इसको जड़ को बनने में टाइम लगेगा, इसको ग्रो करने के लिए न्यूट्रिएंट्स तो चाहिए, तो इससे दूर होना पड़ेगा ताकि ये बेहतर तरीके से न्यूट्रिएंट्स हासिल कर सके। तो अब यहाँ से लेकर वहाँ तो दो ही सूरतों में जा सकता है। कोई यहाँ से कोई ऐसा सिस्टम हो जैसे पॉलन ग्रेन्स आते थे इंसेक्ट्स के ज़रिए, बर्ड्स के ज़रिए, तो कोई हो सकता है कोई ऐसा सिस्टम हो कि भाई इसको वहाँ से वहाँ तक ले जाया जा सके। तो ऐसा सिस्टम नेचर ने बनाया है। तो ये सिस्टम दो तरह से होता है कि एनिमल डिस्पर्सल और in wind, water and explosive dispersal. ये जो दो सिस्टम है, जो Seed Dispersal हम पढ़ रहे हैं, यही सिस्टम है जो उस फ्रूट को उस प्लांट से, पेरेंट प्लांट से दूर लेकर जाता है ताकि वो ग्रो कर सके बेहतर तरीके से, बेहतर तरीके से उसको न्यूट्रिएंट्स मिल सके। तो पहले बात करते हैं हम एनिमल डिस्पर्सल की। तो जो बहुत फ्लैशी और बहुत जूसी किस्म के प्लांट्स, फ्रूट्स होते हैं, जैसे मिसाल के तौर पर स्ट्रॉबेरी है, ब्लूबेरी है और एप्पल है, तो इसमें एनिमल्स आते हैं। बर्ड्स क्या करते हैं कि बर्ड्स इनको अपने साथ ले जाते हैं, तोड़ के ले जाते हैं, या उसमें चोंच मार के उसमें से बीज निकाल के ले जाएंगे कभी कभार, या बर्ड्स को वो खाना होता है या इंसेक्ट्स को, तो इंसेक्ट्स के थ्रू चले जाता है। तो क्या होता है कि वो जो खा रहे होता है, अक्सर हम नहीं बोलते कीड़ा लग गया है, या अक्सर आप कभी फ्रूट परचेज़ करते जाओ तो उसके अंदर आपको एक, एक होल नज़र आ रहा होता है, बारीक सा होल होता है, तो वो बर्ड्स की चोंच होती है कि जो वो जूस पीने के लिए या वो फ्लैश खाने के लिए वो इस्तेमाल कर रहे होते हैं। तो वो बर्ड्स क्या करते हैं, यहाँ से प्लांट को, प्लांट से वो उधर ले जाते हैं और जो उनको मटेरियल फ्लैश चाहिए होता है वो खा लेता हूँ, Seed वहीं के वहीं छोड़ दिया जाता है ताकि वो फिर Seed ग्रो हो जाए। ये इंटेंशनली नहीं हो रहा होता है, बर्ड्स इंटेंशनली नहीं कर रहा होता, जस्ट उनका मकसद ये होता है, जैसे पॉलन ग्रेन्स ट्रांसफ़र वो इंटेंशन, वो सिर्फ नेक्टर के लिए आ रहे थे, उनको नेक्टर मिल जाता तो वो फ्लावर क्या करता था कि पॉलन ग्रेन्स चिपका लेता था। लेकिन यहाँ पर भी सेम ऐसा ही है कि वो इंटेंशनली Seed को उधर तक पहुँचाने के लिए नहीं आ रहे, वो जस्ट आ रहे हैं उस फ्लैशी फ्रूट के लिए, उस जूस के लिए, ताकि वो जूस उन्हें मिले और वो यहाँ तक उसे पहुँचा सकें।
फिर वो पहुंचाने के बाद वो प्लांट को स्पेस मिल जाता है, एक जगह मिल जाती है, क्योंकि वो स्पेस उसे रिक्वायर्ड होता है, वो जगह मिल जाती है और प्लांट ग्रो करता है। ये एनिमल डिस्पर्सल है। लेकिन कुछ इस तरह के भी हमारे पास प्लांट्स होते हैं जो बहुत हार्ड शेल होता है, फ्लैशी नहीं होते। जैसे अगर मैं नट्स की बात करूं, जो हम बादाम है, अखरोट है, इनके अंदर कैसे पॉसिबल है? क्योंकि ये तो बर्ड्स नहीं खा सकते, बर्ड्स की चोंच ही नहीं जाएगी अखरोट के खोल के अंदर या बादाम के खोल के अंदर जाएगी नहीं, वो तो प्रॉब्लमेटिक है। तो उसके लिए क्या है, तो अक्सर आपने गुलहरी को देखा होगा, स्क्वेरल। स्क्वेरल क्या करती है, नट्स वगैरह जो ये चीज़ें होती है ना, इनको तोड़ती है विंटर सीज़न के अंदर। वो उनको जो है ना विंटर सीज़न में खाने के लिए तोड़ के उनको जगह जगह दबा देती हैं। प्लांट से तोड़ा और वो दूर ले जाती हैं और जाके दबा देती हैं कि वो विंटर सीज़न में उसको थोड़ा खाती हैं, थोड़ा दबा देती हैं, कुछ खाती हैं कुछ दबा देती हैं विंटर सीज़न के लिए कि भाई विंटर सीज़न आएगा तो हम उसे खाएंगे। समटाइम्स या many of the times squirrels उसको दबा के भूल जाती हैं। उन्होंने कहाँ दबाया था, अच्छा भाई कहाँ उसको, क्योंकि मार्किंग तो है नहीं, हमारी तरह मैप्स तो बनाते नहीं है कि भाई ये चीज़ यहाँ पर है, ये चीज़ यहाँ पर है, मैप के अंदर है। तो स्क्वेरल्स उसको ज़मीन में दबा के भूल जाती हैं कि भाई कहाँ रखा था। कुछ मिल जाते हैं, कुछ वो भूल जाती हैं। तो जो नहीं मिलते हैं उनको तो वो वहाँ पे ग्रो कर जाते हैं। तो ये भी एनिमल्स के ज़रिए जो है वो डिस्पर्सल है कि वो स्क्वेरल का या बर्ड्स का, इंसेक्ट्स का, फ्लाइज़ का, तो इनका जो है ना वो डिस्पर्सल इसी तरह से होता है। अब कुछ पौधे ऐसे भी हैं या कुछ फ्रूट्स ऐसे भी मौजूद हैं जो न स्क्वेरल खाती है न बर्ड्स खाते हैं। जैसे अगर मैं पाइन की बात करूं, पाइन कोन की बात करूं, तो पाइन कोन किस तरह से जाता है, तो पाइन कोन के अंदर है ना विंग्स लगे हुए होते हैं। अगर आपने पाइन कोन देखा है, नहीं देखा तो मैं बोर्ड पर ड्रॉ करके आपको बता देता हूँ। अगर आपने पाइन कोन है ना इस तरह से होता है, कुछ इस तरह से जो है ना वो, तो ये जो मैं ड्रॉ कर रहा हूँ ना ये विंग्स है। तो हवा जब तेज़ी से चलती है, जब हवा तेज़ी से चलती है तो ये विंग्स इसके अंदर से निकलना शुरू हो जाते हैं, और जब ये विंग्स इसके अंदर से निकलते हैं, उड़ते हैं हवा के अंदर, तो एक दूर जाके ये विंग्स गिरते हैं। फिर उसके बाद वहाँ से इन विंग्स के अंदर सीड्स मौजूद होते हैं और वहाँ से फिर एक नया पौधा निकल आता है। ये विंड के थ्रू है, वाटर के थ्रू भी होता है। अगर मैं कोकोनट की मिसाल लूँ, कोकोनट के अंदर आपने देखा होगा हेयर्स मौजूद होते हैं, जो बाहर का तरफ है बहुत सारे बाल मौजूद होते हैं। तो कोकोनट ट्री वहीं पे लगता है जहाँ पानी के करीब कोकोनट ट्री आपको मिलेंगे। कभी भी आप उसको जो है ना नारियल के दरख्त को ऐसी जगह नहीं उगा सकते जहाँ पानी नहीं है, वो पानी के करीब ही उगता है। जहाँ पर करीब में बहुत ज़्यादा अमाउंट में पानी होगा, नारियल का दरख्त वहीं उगेगा, कोकोनट ट्री वहीं उगेगा। तो कोकोनट गिरता है आइलैंड्स के ऊपर कभी कभार, तो वो पानी के लेक्स के ज़रिए, रिवर्स के ज़रिए या सी के ज़रिए वो, क्योंकि वो हेयर होते हैं, वो उसको ट्रैवल करने में हेल्प कर रहा होता है और कोकोनट अंदर से खाली होता है तो वो डेंसिटी भी कम हो जाती है। तो जिस वजह से वो ट्रैवल कर रहा होता है पानी के थ्रू, एक एक आइलैंड से दूसरे दूसरे आइलैंड तक पहुंच जाते हैं।
ताकि वो फिर ग्रो कर सके और जो है वो दूसरा प्लांट उग सके। तो ये विंड के, ये वाटर के ज़रिए हो गया। अब एक्सप्लोजिव एंड डिस्पर्सल, अच्छा कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं जो जिनको अगर हल्का सा टच कर दिया जाए या खोल दिया जाए तो वो ना Seed को फायर करते हैं। उनके अंदर से Seed जो है ना वो एक गन से जैसे बुलेट निकलती है, इसी तरह से उसमें से Seed सुक करके निकलते हैं। तो वो जो सीड्स निकलते हैं तो वो काफ़ी दूरी पर जाके गिरते हैं और वो फिर वहाँ से फिर एक नया प्लांट उगाता है। तो ये नेचर का सिस्टम है, ये नेचर ने सिस्टम बनाया है। अगर इंसान नहीं करा, अगर हम तोड़ के हटा के डाल दें तो कोई बड़ा मसला नहीं है, लेकिन अगर नहीं करते, ये तो हमें आज हमारे पास नॉलेज है, आज या कुछ सालों पे पीछे चले, कुछ सदियाँ पीछे चले हैं, लेकिन उससे पहले का क्या नेचर का सिस्टम था जब इंसान जानता ही नहीं था कि भाई खेती बाड़ी भी कोई चीज़ होती है या फूल पौधे उगाना या इसके Seed से ये उगता है, जब ये साइंटिफिक रिसर्च नहीं हुई थी, then क्या। तो ये तमाम चीज़ें हमें समझने वाली हैं, हमें ये बात सोच, सोचने वाली है कि ये नेचर ने एक सिस्टम हर एक चीज़ का, आज जो भी हम चीज़ें कर रहे हैं अपने हाथ से, उस सब का एक नेचर ने पहले से एक सिस्टम बना के रखा है। हम उसको, वो सिस्टम को हम ज़्यादा क्वांटिटी में उगाने के लिए, ज़्यादा बेहतर तरीके से काम करने के लिए, एक सिविलाइज्ड काम करने के लिए हम उसको आज दूसरे सिस्टम्स को फॉलो करते हैं, अपने बनाए हुए सिस्टम्स को फॉलो करते हैं, लेकिन नेचर ने एक सिस्टम पहले से बना के रखा। तो स्टूडेंट्स एक क्विक रिव्यू लेते हैं अपने आज के सेशन का, एक टॉपिक का, देखते हैं हमने क्या पढ़ा। तो स्टूडेंट्स आज हमने पढ़ा कि Seed and their dispersal, कि Seed किस तरह से अपने प्लांट से दूर जाता है और दूर जाने की वजह to minimise the competition among parent and new offspring. Parent और न्यू ऑफस्प्रिंग के दरमियान कंपटीशन को कम करा जा सके, इस वजह से जो है वो प्लांट को दूर जाके उगना पड़ता है, दूर जाके जो है ना वो चीज़ें हासिल करनी पड़ती है। तो हमने बड़ा दो तरह से या तीन तरह से प्लांट जो है वो सीड्स अपने से दूर रह जाता है। पहले एनिमल्स के ज़रिए, किसी बर्ड के ज़रिए, किसी इंसेक्ट के ज़रिए, स्क्वेरल के ज़रिए, किसी एनिमल के ज़रिए। फिर हमने बात करी wind, water and explosive. Wind के ज़रिए, हवा के ज़रिए भी जा रहे होते हैं। हवा के ज़रिए कैसे बताया मैंने आपको बताया, ये पाइन कोन की मिसाल दी कि इसके अंदर जो है वो विंग्स लगे हुए होते हैं और ये हवा के प्रेशर से उड़ रहा होता है। इसी तरह से फिर मैंने बात करी कि वाटर के ज़रिए, तो मैंने आपको नारियल की मिसाल दी, कोकोनट की मिसाल दी कि वो वाटर में फ़्लोट करता हुआ एक आइलैंड, कभी कभार तो वो पूरे पूरा आइलैंड चेंज कर देता है कि एक आइलैंड से दूसरे आइलैंड की तरफ चला गया। या तो वो जो है ना गोल होता है तो वो ज़मीन पे भी रोल कर सकता है, क्योंकि राउंड शेप होता है तो वो रोल ज़मीन पे भी कर सकता है। इसी तरह से फिर एक्सप्लोजिव हमने बात करी कि डिस्पर्सल भी होता है। तो एक्सप्लोजिव डिस्पर्सल किसको हम कहते हैं? एक्सप्लोजिव डिस्पर्सल हम उसको कहते हैं कि प्लांट अपने सीड्स अपने अंदर से फायर करता है, वो ज़ोर से एक फोर्स प्रोड्यूस करता है। वो फोर्स की वजह क्या होती है वो तो हमारा टॉपिक नहीं है, वो इंशाअल्लाह ताला किसी नेक्स्ट सेशन में किसी दूसरे टॉपिक के साथ बात करेंगे। तो वो फायर करता है एक तरह से सीड्स को और वो सीड्स दूर जाके गिरते हैं। तो आज के सेशन का स्टूडेंट्स इख्तिताम करते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आज के सेशन में आपने बहुत कुछ सीखा होगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अगले सेशन में आपसे मुलाकात होगी। खुदा हाफ़िज़।